हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sandhya Gyan में स्वागत है। मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ MMV का पार्ट फोर, ठीक है, MMV second year का, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। चलिए बताइए आज का पहला क्वेश्चन। चलिए बताइए पहला, शांत ब्लॉक किन गाड़ियों में लगाए जाते हैं? आपके ऑप्शन है ए कारों में, बसों में, जीपों में या ट्रकों में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जीपों में, ठीक है। अब बताइए दूसरा, वर्टिकल स्लाइड विधि में एक्सल के साथ क्या जुड़ा रहता है? आपके ऑप्शन है रिम, स्पिंडल, रेडिएटर या बियरिंग। तो इसका सही आंसर होगा बी, यानी कि स्पिंडल जुड़ा रहता है, ठीक है। वर्टिकल स्लाइड विधि में एक्सल के साथ स्पिंडल जुड़ा रहता है। तीसरा देखिए कि स्टेबलाइज्ड रॉड प्रायः किस धातु की बनी होती है? और यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ठीक है। आपके ऑप्शन है एल्युमिनियम, कॉपर, कार्बन या क्रोम स्टील। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो क्रोम स्टील हो जाएगा, ठीक है। स्टेबलाइजर रॉड क्रोम स्टील के बने होते हैं। चौथा देखिए, ऊपर वाली स्प्रिंग लीफ को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है A half leaf, B pull leaf, C main leaf या डी कट लीफ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, यानी कि मेन लीफ बोला जाता है। आगे चलते हैं पांचवा, बताइए वे पार्ट्स जो स्प्रिंग के साथ स्प्रिंग के नीचे लगे रहते हैं वे क्या कहलाते हैं? आपके ऑप्शन है स्प्रिंग वेट या अनस्प्रिंग वेट या हाफ स्प्रिंग वेट या फुल स्प्रिंग वेट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है, अनस्प्रिंग वेट कहलाते हैं। जो पार्ट्स, वे पार्ट्स जो स्प्रिंग के नीचे लगे रहते हैं वो अनस्प्रिंग वेट कहलाते हैं। छठवां देखिए, गाड़ी को मोड़ काटते समय न झुकने देने के लिए किन निम्न में से किनका प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है स्टेबलाइजर रॉड का या स्टीयरिंग रॉड का या हब का या गियर बॉक्स का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है, स्टेबलाइजर रॉड का प्रयोग किया जाता है कि गाड़ी को मुड़ते समय न झुकने देने के लिए। अब सतवां देखिए, फ्रैंकलिन कारों में कौन से लीफ स्प्रिंग प्रयोग किए जाते हैं? आपके ऑप्शन है सेमी एलिप्टिकल लीफ स्प्रिंग या बी है, या बी है आपका स्टीयरिंग, सॉरी बी ये है फुल एप्लीकेशन लीफ स्प्रिंग, या सी है आपका three quarter applicable leaf spring, या डी है ट्रांसवर्व लीफ स्प्रिंग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा बी, यानी कि फुल एलिप्टिकल लीफ स्प्रिंग, ठीक है। अब आइए आगे देखते हैं। आठवां बताइए, गाड़ी के चलते समय उनकी वाइब्रेशन को रोकने के लिए निम्न में से कौन निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन है coil spring, front axle, gear box या डिग्गी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, कॉयल स्प्रिंग का प्रयोग किया जाता है। गाड़ी के चलते समय उसकी वाइब्रेशन रोकने के लिए कॉयल स्प्रिंग का प्रयोग किया जाता है। अब नौवां बताइए कि लीफ स्प्रिंग के आई होल में किस धातु से बने बुश लगाए जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, स्टील के या आयरन के या कॉपर या ब्रॉन्ज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है, ब्रॉन्ज के लगाए जाते हैं। लीफ स्प्रिंग के आई होल में ब्रॉन्ज के बने धातु बुश लगाए जाते हैं। और दसवां देखिए, दसवां देखिए, मेटाडोर गाड़ियों के रियर सस्पेंशन निम्न में से किस पर आधारित होते हैं? आपके ऑप्शन है पैरेलल लिंक, या बी है आपका डिवाइस एक्सल, या सी है स्विंगिंग आर्म, या डी है हाइड्रोस्टैटिक सस्पेंशन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, ठीक है, स्विंगिंग आर्म, ठीक है। अब ये देखिए आगे का, हाँ बताइए, शॉक एब्जॉर्बर गिरने से डैश डैश हो सकता है, क्या हो सकता है आपका? टेढ़ा हो जाएगा या फिर टूट जाएगा, ख़राब हो जाएगा या पुराना। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो आपका ए हो जाएगा, ठीक है। अगर शॉक एब्जॉर्बर गिर जाता है तो क्या हो जाएगा, टेढ़ा हो सकता है। अब बताइए, शॉक एब्जॉर्बर की बॉडी डैश डैश नहीं होनी चाहिए, सीधी नहीं होनी चाहिए या दबी हुई नहीं होनी चाहिए, पुरानी या ये सभी। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा, ठीक है, दबी हुई नहीं होनी चाहिए। अब आपका सी देखिए, शॉक मतलब तीसरा, शॉक एब्जॉर्बर की आइन को पुश द्वारा जब पिनों पर लगते हैं तो पिन पे लगे नट को इतना न प्रेस करें कि डैश डैश को ही काट दे, यानी कि बीयरिंग को ही काट दे या नट बोल्ट को ही काट दे या रबड़ बूट या ये सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, रबड़ बूट, ठीक है। जब आप शॉक एब्जॉर्बर को आइकन में पुश द्वारा जब पिन पिन को लगाते हैं तो पिन को इतना ना कसे कि क्या होता है उसके रबड़ बूट को कट जाए, ठीक है। अब आपका चौथा बताइए, बताइए चौथा कि वाहन की सर्विसिंग से पूर्व उसके बियरिंग का निरीक्षण अवश्य कर ले या सर गाड़ी सर्विसिंग का निरीक्षण अवश्य या शॉक एब्जॉर्बर या ये सभी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, ठीक है। गाड़ी की सर्विसिंग से पूर्व उसकी शॉक एब्जॉर्बर का निरीक्षण अवश्य कर लें। अब पांचवा देखिए, बताइए कि शॉक एब्जॉर्बर के तेल में क्या एक प्रतिशत टरबाइन और मिलाना मिलाया जाता है या दो प्रतिशत या तीन प्रतिशत या ये सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। यानी कि शॉक एब्जॉर्बर के तेल में एक दो तीन परसेंट टरबाइन ऑयल मिलाया जाता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट भी है। अब आपका छठवां देखिए कि शॉक एब्जॉर्बर कितने प्रकार के होते हैं, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बताइए। फ्रिक्शन या फिर हाइड्रोलिक या ए एंड बी या एयरमैन। तो इसका सही आंसर बताइए अगर आप जानते हो तो। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए व बी दोनों, ठीक है, यानी कि फ्रिक्शन भी होते हैं, हाइड्रोलिक, यानी शॉक एब्जॉर्बर दो प्रकार के होते हैं, पहला क्या फ्रिक्शन और दूसरा हाइड्रोलिक, ठीक है। सतवां देखिए, double acting hydraulic shock absorber में आमने सामने कितने पिस्टन लगे होते हैं? आपके ऑप्शन है दो, चार, छः, आठ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है, यानी कि दो। Double acting hydraulic shock absorber के आमने सामने दो पिस्टन लगे होते हैं, ठीक है। आठवां देखिए कि टेलीस्कोप शॉक एब्जॉर्बर में कितने चैम्बर होते हैं? एक, दो, तीन या फिर यहाँ पे है चार। तो इसका सही आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी, ठीक है। और इम्पोर्टेंट भी है कि टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर में दो चैम्बर लगे होते हैं। नौवां देखिए और लास्ट है, ठीक है, कि शॉक एब्जॉर्बर के तेल को तैयार करते समय ट्रांसफार्मर ऑयल की कितनी मात्रा मिलाई जाती है? आपके ऑप्शन है बीस, चालीस परसेंट, बीस परसेंट, चालीस परसेंट, साठ परसेंट या अस्सी परसेंट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है, सी हो जाएगा, सी हो जाएगा, साठ परसेंट मिलाया जाता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, ठीक है बच्चों, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।